सपने टूटे आज।
किसी को सपने क्या मैडम, मैं तो बिल्कुल ही टूट चुका हूँ। मैं तो मैं तो अपनी ज़िंदगी से हार चुका हूँ।
सपने
मेरा यह मकान तोड़ा गया, मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई, ना ही मेरे को कोई नोटिस, ना ही मेरे को कोई बताया गया। मैंने फिर उनसे पूछा DTP से कि भाई आपने मेरा मकान क्यों तोड़ा? उन्होंने कहा कि भाई अगर आपका मकान आप दोबारा बोलोगे तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा, आपके ऊपर केस कर देंगे। मेरा पंद्रह बीस लाख रुपए का नुकसान हो गया है। मैं मैडम बहुत दुखी हूँ। मेरा तो ना इस मेरा अटैक हो गया और मेरे को अभी भी दिक्कत है, मैं अभी भी कुछ भी हो सकता है। मैं परसों मेरे को सात तारीख को हार्ट अटैक हुआ।
परसों आपको हार्ट अटैक आया था?
मैं यहाँ से मैडम पंद्रह बीस साल की जमा पूंजी जितनी भी थी मैंने इसमें लगाई है।
आज कान में लगा।
मेरे आज बच्चों की फीस भी मैं नहीं भर पा रहा हूँ। मेरे मैंने अपनी मिसेज के जेवर भी गहने रख करके गिरवी रख दिया है। मुथूट फाइनेंस पे मेरा बिल भी वो भी। ये मनोहर लाल खट्टर की सरकार है, ये तानाशाही सरकार है।
ये सारे इनके परिवार के लिए आज आत्महत्या करने जैसा समय है। ये आदमी अभी इसको अटैक हुआ है और इसको कोई पता नहीं है कि इसके परिवार के साथ जो आने वाला समय है कैसा निकलेगा।
नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं सीएम सिटी Karnal से। सीएम सिटी Karnal की तस्वीरें देख लीजिए, जिस मकान के लिए आज लड्डू बटने थे, जिस घर के आज लड्डू बटने थे, क्योंकि आज लेंटर खुलना खुलना था, उसके आप हालत देख सकते हैं। छत आपको बिल्कुल गिरी हुई दिखाई दे रही होगी, मकान बिल्कुल टूटा हुआ दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि ये कार्रवाई DTP Karnal द्वारा की गई है। DTP Karnal द्वारा परसों अवैध कॉलोनी पर पीला पंजा चलवा दिया जाता है और ये कि ये मकान बन रहा था, आप देख सकते हैं निर्माणाधीन मकान है जो कि बन रहा था, पिछले पाँच छह महीनों से ये मकान बन रहा था। आज इसका लेंटर खुलना था, लेकिन परसों जब ये मकान टूट रहा था, जब इस पूरे मकान पर पीला पंजा चल रहा था, तब उनको कोई जानकारी भी नहीं थी जिनका ये मकान बन रहा था। अपने पूरे जीवन भर की जमा पूंजी, पूरे जीवन भर की जमा पूंजी एक व्यक्ति ने इस पूरे मकान पर लगा दी ताकि आने वाले समय में उनको एक अच्छा घर मिल सके। लेकिन वाइफ के गहने तक उन्होंने गिरवी रख दिए। वाइफ के गहने, आप समझिए कि उस इंसान पर इस वक्त क्या बीत रही होगी, क्योंकि जैसे ही उन्हें ये जानकारी मिली, जैसे ही उन्हें उन्होंने अपने घर की हालत देखी, वो इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा इसे अपने दिल पर ले गए कि उन्हें हार्ट अटैक आ गया, जिसके बाद उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा। आज आप देख सकते हैं उनकी आंखों में आंसू हैं, उनके आंसू देखकर हमारी आंखों में आंसू हैं, क्योंकि DTP Karnal अक्सर ये बात कहते हैं कि मैं किसी का भी जो मकान खड़ा हो चुका है, जिसका लेंटर डलने वाला है, या फिर अवैध कॉलोनी में जो भी ऐसा मकान बन रहा है उसका मकान नहीं तोड़ूंगा, किसी गरीब इंसान का गलत नहीं करूंगा। लेकिन यहाँ पर हुआ है, गरीब इंसान का गलत ही हुआ है। इनके हाथ में आप देख सकते हैं रजिस्ट्री है इस मकान की, इस जगह की जहां पर ये मकान बना रहे थे, इसकी रजिस्ट्री है। साल 2020 में ये रजिस्ट्री हुई थी और पाँच छह महीने पहले ही इन्होंने मकान बनाना शुरू किया। लाखों रुपए अब तक लगा चुके हैं और ऐसे में कौन इनका हर्जाना भरेगा, आखिर कौन कौन ये लाखों रुपए का इंतजाम कर पाएगा। ये आप देख सकते हैं इंतकाल की जो कॉपी है इनके पास, वो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स इनके पास पूरे हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर अवैध कॉलोनियों में जब मकान नहीं बनाया जा सकता तो क्यों ये रजिस्ट्रियां हो रही थी। लेकिन साल दो हज़ार बीस की बात है जब तहसीलदार राजबख्श थे और आपको मालूम है कि DTP विक्रम कुमार की बात की जाए, तहसीलदार राजबख्श की बात की जाए तो दोनों की आपस में सेटिंग थी और क्या कुछ सेटिंग थी वो सबके सामने सबके सामने सीएम सिटी Karnal में आया था। जो व्यक्ति हैं जिन, जिनका ये मकान बन रहा था, जिनकी आंखों में आंसू हैं, जो आज रो रहे हैं, उनसे पूरी बात कर लेते हैं। पहले तो आप खुद को संभालिए, आपके बच्चे भी हैं घर में, पत्नी आपके साथ खड़ी है, जब तक आप खुद को नहीं संभालेंगे बच्चों को कौन संभालेगा? क्या नाम है आपका?
अरविंद कुमार नाम है जी मेरा। मैं गांव महमदपुर का रहने वाला हूँ और एक छोटा सा सीएससी सेंटर चलाता हूँ कुंजपुरा के अंदर।
कहाँ के रहने वाले हो?
मेरा यह मकान तोड़ा गया, मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई, ना ही मेरे को कोई नोटिस, ना ही मेरे को कोई बताया गया। मेरा जिस दिन मकान तोड़ा गया, मेरे पड़ोसियों ने मेरे पास फ़ोन किया कि भाई आपका मकान टूट रहा है। तो मैं उस टाइम अपने एक सेक्टर 16 के अंदर एक मीटिंग थी, मैं वहाँ पे बैठा हुआ था। मैं तीन बजे की बात है ये, मैं वहाँ से इस तरह भागा कि भाई मेरे साथ रास्ते में कुछ भी घटना घट सकती थी। और जब मैं अपनी बाइक पे आ रहा था तो मेरी बाइक आकर के यहाँ पुलिस वाले की गाड़ी से टकराई, पुलिस वाले की बाइक से मैं टक, गाड़ी से टकरा करके मैं गिर गया। और मैंने फिर उनसे पूछा DTP से कि भाई आपने मेरा मकान क्यों तोड़ा? उन्होंने कहा कि भाई अगर आपका मकान आप दोबारा बोलोगे तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा, आपके ऊपर केस कर देंगे हम, किसी भी तरह से झूठे हों सच्चे हों आपके ऊपर केस डालेंगे।
हम्म।
हाँ जी, परसों की बात है, सात तारीख की बात है।
परसों की बात है, तब पीला पंजा चल रहा था मकान पर।
ये तोड़ चुके थे मैडम, मेरे को तो बाद में ही पता लगा है कि भाई ये सारा गिरा दिया गया है।
तब तो तोड़ भी दिया था ये।
और देखिए आप कैसे यहाँ से पूरा सारा कुछ टूटा हुआ है। मेरा पंद्रह बीस लाख रुपए का नुकसान हो गया है, कम से कम मेरा दस लाख रुपए का तो कम से कम नुकसान कर ही गए हैं वो, अगर मटेरियल भी छोड़ दे तो दस लाख रुपए का नुकसान। मेरे पास रजिस्ट्री है मैडम, ये देखिए रजिस्ट्री है, इंतकाल है, सब कुछ है। जब ये सरकार रजिस्ट्री और इंतकाल करती है तो हमसे स्टाम्प ड्यूटी की लेती है, किस कारण से हमारे से स्टाम्प ड्यूटी लेती है और क्यों ही हमारी रजिस्ट्रियाँ करती है?
कब हुई थी रजिस्ट्री?
ये रजिस्ट्री 2020 में हुई है मैडम, तहसीलदार राजबख्श जी थे तब।
तब तहसीलदार राजबख्श थे।
देखिए मैंने रजिस्ट्री कराई है और इंतकाल भी ये मेरे पास है, इंतकाल की कॉपी, इंतकाल की भी ये मेरे इसमें नाम है, मेरे फादर का नाम है, सब कुछ है। ये देखिए मेरा नाम अरविंद कुमार।
स्टाम्प ड्यूटी के अलावा भी आपसे पैसे लिए गए थे तहसीलदार ने?
स्टाम्प ड्यूटी के अलावा मेरे पास जो टाइपराइटर है, उन्होंने जो उनका फीस बनती है वही ली गई है।
हम्म।
और मेरे से तो मैडम पच्चीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये लिए थे, उसके अलावा मेरे से और कोई पैसा नहीं लिया। ये नहीं पता मेरे को उसने टाइपराइटर ने आगे कितने पैसे दिए कितने नहीं दिए, वो उनकी वो है, मेरे को नहीं पता।
हम्म।
मेरे पास तो इस मैडम में मेरे बारह लाख रुपए अब तक लग चुके हैं, बारह लाख रुपए लग चुके हैं।
अब तक कितने पैसे आपके लग गए थे इस मकान को बनवाने? हम्म।
और उसके अलावा मेरा जो समर्सिबल मोटर है, मेरी इसकी मोटर भी नीचे चली गई है। मैंने आठ दस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार का इसमें भी सामान डाला हुआ है मैंने, अब उसमें वो नई मोटर भी मेरी इसमें गिर गई है। मैं मैडम बहुत दुखी हूँ, मेरा तो ना इस मेरा अटैक हो गया और मेरे को अभी भी दिक्कत है, मैं अभी भी कुछ भी हो सकता है। मैं परसों मेरे को सात तारीख को हार्ट अटैक हुआ, मैं यहाँ से
परसों आपको हार्ट अटैक आया था? आज आप इस हालत में हैं कि यहाँ पे खड़े होके बोल सकते?
नहीं, मैं अभी भी नहीं हूँ।
मैडम डॉक्टर ने मना कर रखा है इनको बोलने से भी।
मेरे को आपके अभी एक मेरे को हाँ मेरी मजबूरी बन चुकी है बोलने के लिए।
लेकिन मजबूरी बन चुकी है बोलने।
और मेरे को मेरी गाड़ी में कोई ना कोई किसी की गाड़ी में मैं आया हूँ, कोई लेके आया मेरे को घर से।
Karnal में नए DTP आए हैं आर एस भाट, जिनका ये कहना है कि मैं किसी गरीब बंदे का नुकसान नहीं होने दूंगा।
पहला आपका मामला ऐसा सामने आया, हालांकि मैं ये नहीं कह रही कि पहले किसी गरीब इंसान का नुकसान नहीं हुआ, लेकिन आप जिस तरीके से रो रहे हैं और सामने आपका नुकसान देखने को मिल रहा है, क्या कहना चाहेंगे डीटीपी साहब से?
मैडम ये देखिए मैडम, मैं डीटी साहब से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि किसी भी गरीब का घर ना तोड़े। मेरा तो तोड़ चुके हैं, आगे भी किसी का गरीब का ऐसा घर ना तोड़े जिसके घर में खाने के लिए अन्न भी ना हो।
DTP Karnal का ये भी कहना है कि जो व्यक्ति अनअप्रूव्ड कॉलोनीज में, अवैध कॉलोनियों में जो मकान बनाते हैं, उन्हें पता होता है कि अगर हम निर्माण करेंगे तो कभी भी हमारा मकान तोड़ा जा सकता है। आपको लगता है आप अप्रूव्ड कॉलोनी में मकान ले सकते थे?
नहीं मैडम, ऐसा कुछ भी नहीं है, नहीं ले सकता मैडम।
कभी
अप्रूव्ड कॉलोनी में मैं हुड्डा में जा कर के नहीं जी, मैं गांव से आकर के यहाँ पे लिया है मैंने आकर के।
कभी सेक्टर में ले सकते थे?
अगर मेरी ऐसी वो होती, फाइनेंशियली मैं स्ट्रांग होता तो मैं एक हुड्डा में अपनी करोड़ों रुपए की कोठी लेता। मैं यहाँ पर के आकर के दो चार हज़ार रुपये में जगह ना मोल लेता ये। और मेरे को मेरी मैडम पंद्रह बीस साल की जमा पूंजी जितनी भी थी मैंने इसमें लगाई है।
कितने सालों की आपकी जमा पूंजी थी जो इस मकान में लगाई?
मेरे आज बच्चों की फ़ीस भी मैं नहीं भर पा रहा हूँ। मेरे को स्कूल में जाके देखिए, मैं बच्चे की फ़ीस भी नहीं भर पा रहा हूँ। मैं उनकी फ़ीस भी पेंडिंग में छोड़ रखी है। मैंने अपनी मिसेज के जेवर भी गहने रख करके गिरवी रख दिया है। मुथूट फाइनेंस पे मेरा बिल भी वो भी है अभी, और मैंने कुछ ग्रुपों से लोन लिया है और मैंने कुछ रिश्तेदारों से पैसे उठाए हैं सभी। और ये देखिए सेटरिंग का कितना नुकसान हो गया। अब सेटरिंग वाले का भी मेरे को एक दो लाख रुपया ये भरना पड़ेगा, मैं कहाँ से भरूंगा?
तो शटरिंग वाले का कहाँ से भरेंगे, गिरवी रखे हुए गहने कहाँ से छुड़ाएंगे, ये अपने आप में एक सवाल है।
मैं कह
टूटा हुआ मकान अब इनकी आंखों के सामने जो एक बढ़िया एक शानदार घर घर बनना था, लेकिन अब इनकी आंखों के सामने एक टूटा हुआ मकान आपको दिखाई दे रहा होगा। ये आप देख सकते हैं समरसिबल का समरसिबल का नीचे तक जो कनेक्शन दिया जाता है वो तक इन्होंने लगा दिया था और ऐसे में काफ़ी हज़ार रुपये इस पर भी लगाए गए थे। काफ़ी नीचे तक मोटर जा चुकी है, लेकिन ऐसे में मकान तोड़ा गया है। अब डीटीपी साहब से मेरा भी एक सवाल है कि आपने तो ये कहा था कि किसी भी गरीब इंसान का नुकसान नहीं होने दूंगा, लेकिन यहाँ पर तो नुकसान साफ तौर पर दिख रहा है, चौगाटे लग चुकी हैं और ऐसे में आप देख सकते हैं कि गरीब इंसान का नुकसान हुआ है। और रह रह कर रह रह कर सीएम सिटी Karnal के लोग जो एक बात एक बात कहते हैं कि हमें नोटिस नहीं दिया जाता। हालांकि डीटीपी साहब से जब ये बात पूछी जाती है तो डीटीपी साहब कहते हैं कि नोटिस क्या देना, जो भी निर्माण कर रहा है उसे पता है कि कभी भी पीला पंजा चल सकता है। आपको कोई नोटिस वगैरह दिया गया था
नहीं मैडम, कोई नोटिस नहीं है, कोई इंटीमेशन नहीं है। अगर कोई ऐसी कॉलोनी होती है अप्रूव्ड अनअप्रूव्ड कॉलोनी हो, उसमें सरकार को एक बोर्ड लगाना चाहिए अपनी तरफ से कि भाई यहाँ पर कोई भी, हाँ, ताकि जी लोग जागरूक रहे कि भाई यहाँ पे कोई मकान ना बनाए।
ताकि लोग जागरूक रहें?
अगर आप मकान बनाओगे तो सरकार आपका मकान गिराएगी।
हम्म।
ताकि अगर मेरे को ये मौसम, ये मेरे को मैसेज मिला होता, कहीं बोर्ड लगा होता किसी गली पे, सड़क के मोहल्ले पे, इस कॉलोनी में, तो मैं अपना मकान ना बनाता, मैं किसी से कर्जा ना उठाता। मैं
आपकी तरह जितने भी तमाम लोग हैं, गरीब लोग हैं जो इस वक्त इस खबर को देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं, उन लोगों को एक क्या मैसेज देना चाहोगे?
मैं उन लोगों को यही मैसेज दूंगा कि ये मनोहर लाल खट्टर की सरकार है, ये तानाशाही सरकार है और ये DTP जो आए हैं ये अपनी मनमानी कर रहे हैं। ये DTP साहब से ये DTP साहब जो है अपनी मनमानी कर रहे हैं, ये किसी भी गरीब आदमी को नहीं छोड़ रहे, ये करोड़ोपति आदमियों को छोड़ रहे हैं। करोड़ोपति आदमियों के यहाँ पे शोरूम बनते हैं, मनका पैलेस के पास में तीन तीन मंजिल बिल्डिंगें बनी हुई हैं, उन पे कोई भी कार्रवाई नहीं करती सरकार।
आपके अलावा किसी का घर तोड़ा है यहाँ पर?
मेरे अलावा यहाँ पर भी किसी का भी पीछे जा कर के देखिए आप, कोई किसी की थोड़ा सा हल्का सा लगाया हुआ है, लेकिन मेरा नींवें सिर्फ हल्का सा उखाड़ा गया है, लेकिन मेरा वाला तो मैडम लेंटर डल चुका है, बन, बन चुका था, पूरा ही कंप्लीट हो चुका था।
नींवें उखाड़ी गई हैं, बनता हुआ मकान तोड़ दिया।
मैं तो इसमें अब आज सेटरिंग खोलनी थी, सेटरिंग खोल करके मैं तो इसको आज यहाँ पर पे दस पाँच दिन में अपनी फैमिली को शिफ्ट कर देता मैडम। मेरा तो ये बिल्कुल भी वो नहीं रहा कि भाई मैं यहाँ पे आकर के बैठ जाऊँ किसी को।
सपने टूटे आज,
सपने क्या मैडम, मैं तो बिल्कुल ही टूट चुका हूँ। मैं तो, मैं तो अपनी ज़िंदगी से हार चुका हूँ कि भाई अब सीएम साहब से मैडम यही मेरी रिक्वेस्ट है कि खट्टर सरकार ये कहती है कि भी आवास योजना के तहत मकान बनाए जा रहे हैं, गरीब लोगों को छत दी जा रही है, लेकिन ये तो छत उगाड़ने का काम कर रहे हैं सर।
सपने के सीएम साहब से कुछ कहना आपको? हम्म सीएम साहब का एक ये भी कहना था साल 2024 तक हर किसी का अपना मकान होगा, हर किसी की अपनी छत होगी, मिली छत?
सीएम नहीं मैडम, मेरी तो छत ही उजाड़ दी है मनोहर लाल सरकार ने, मेरी छत भी उजाड़ दी है। और मनोहर लाल सरकार की एक स्पीच थी मुख्यमंत्री की, माननीय जी की, कि भाई जिसके घर पे लेंटर डल जाएगा, छत डल जाएगी, उसको नहीं उखाड़ा जाएगा।
हम्म
लेकिन मेरा आप देखिए कितना ये लेंटर देख लीजिए आप, पूरी तरह से डला हुआ था, कंप्लीट हो चुका था। अगर ऐसा होता तो मेरे को पहले नोटिस देते कि भाई आपने नहीं बनाना है, नहीं हम बनाने देंगे, तो कम से कम मैं अपना पैसा ना लगाता। मैडम मेरी मनोहर लाल सरकार से भरपाई करवाई जाए। और मेरी खट्टर साहब से हाथ जोड़ के विनती है कि भाई माननीय मुख्यमंत्री जी की मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, अपने आदरणीय जितने भी हमारे नेता हैं सबकी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ और हर कुर्सी की मैं इज्जत करता हूँ। सभी जितने भी हमारे पदाधिकारी हैं, DTP वगैरह हैं, वो अपना आकर के यहाँ पर मेरा एक भरपाई करी जाए और किसी भी गरीब आदमी को तंग ना कराया जाए। मनोहर लाल खट्टर जैसे मेरे
गरीब इंसान को तंग किया जा रहा है, गरीब इंसान को तंग किया जा रहा है। और यहाँ पर इनकी पत्नी भी हमारे साथ मौजूद है। आपका क्या नाम है, कब से ये सपनों का घर अपना बनता हुआ देख रहे थे?
हम तो स्टार्टिंग से ही सोच रहे थे हमारा भी शहर में एक घर हो। गाँव में रह रह रहे थे तो मैं क्या चलो शहर में बना लेते हैं।
अठारह साल हमारी शादी को हो गए हैं।
अठारह साल हो गए शादी को तो मैंने बोला मैं क्या चलो शहर में भी देख लेते रह गए तो ये थोड़ी पता था ये पहले ही टूट जाएगा।
तो आप देख सकते हैं कि पत्नी है और बड़ा ही यानी कि दुख हो रहा है ये बात बोलते हुए भी कि जिस घर के बाहर लड्डू बटने थे वहाँ पर मातम पसरा हुआ है। मातम इस वजह से पसरा हुआ है क्योंकि मकान बनाना आज के समय में कोई आसान काम नहीं है। लाखों लगते हैं, लाखों लगते हैं और किसी गरीब इंसान के लिए मकान बनाने जैसी बात बहुत बड़ी होती है। कई बार वो गरीब इंसान सारी उम्र किराए के मकानों में धक्के खाता रहता है, लेकिन सोच नहीं पाता कि मैं अपना मकान भी कभी बना पाऊंगा। और आप देख सकते हैं तमाम लोग जितने भी यहाँ पर खड़े हुए हैं सब इस बात से सहमत होंगे कि ये गरीब इंसान मुझे नहीं लगता कि दोबारा आने वाले कई सालों तक भी सोच पाएगा कि मेरा कोई कभी मकान भी बन सकता है। सर, आपको लगता है कि ये इंसान कभी दोबारा घर बना लेगा इतनी जल्दी?
नहीं जी, ये जमा पूंजी जो सारी उम्र की इंसान करता है, मकान ही बना पाता है गरीब आदमी।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मान सिंह है जी और ये हमारे भाई साहब हैं बड़े।
बड़ा बहुत बहुत दुख महसूस होया कि सारे इनके परिवार के लिए आज आत्महत्या करने जैसा समय है।
गहने तक गिरवी रखे हुए हैं उन्होंने।
ये आदमी अभी इसको अटैक हुआ है और इसको कोई पता नहीं है कि इसके परिवार के साथ जो आने वाला समय है कैसा निकलेगा, क्योंकि गरीब आदमी के लिए जो छत थी वो आज छत नहीं रही। ये आदमी आज बरसातों का टाइम आ रही है, कहाँ जाएगा, कहाँ रहेगा। आज सुबह या कल को इसका लेंटर खुलना था, जो सेटरिंग भी अंदर के अंदर तोड़ दी है प्रशासन ने। और ये तानाशाही जो ये जो चल रहा है इस सरकार का रवैया, ये गरीब आदमी की तैसी नहीं है, गरीब आदमी के लिए जहर का काम कर रही है। हम तो प्रशासन से और आप मीडिया माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि गरीब आदमी को समय दें। जब आप बड़े आदमी को समय दे देते हैं, उनका नुकसान के आप उनको दो महीने का तीन महीने का समय देते, कम से कम इनको समय देते, आप इस काम को रोक देते भी इससे आगे काम मत चलाओ, इसको दोबारा प्रशासन से।
आपको नहीं लगता जो कंस्ट्रक्शन यहाँ पर हो रही थी, मकान जितना बन चुका था सीज कर देना चाहिए था कि जब अप्रूव्ड होगा तब देखी जाएगी, परमिशन मिल जाएगी, देखी जाएगी, मकान तोड़ना गलत था।
हाँ जी, हाँ जी, तब अप्रूव्ड है। हाँ जी, बिल्कुल। मकान तोड़ना बिल्कुल नाजायज़ है और ये हम बिल्कुल इसके प्रशासन के और DTP जो ये नया आया है, ये सिर्फ अपने जो मोटे पैसे सोचता है कि मेरे को कम पैसे मिलने थे, पर मैं गरीब आदमी का मकान तोड़ूंगा तो लोग मेरे को मोटे पैसे देंगे। ये पैसे ऐंठने का काम है, इससे पहले भी पैसे ऐंठ के चले गए वो। आज भी ऐसा कोई प्रशासन में ऐसा पद नहीं है जो भ्रष्टाचारी में लिप्त ना हो। लाखों रुपए तहसीलदार, लाखों रुपए, करोड़ों रुपए के हिसाब से हर हर प्रशासन गरीब आदमी के पैसे ये खून पी रहे हैं।
सीएम साहब से कहना है कुछ, सीएम साहब से कहना है कि सीएम सिटी Karnal में क्या हो रहा है?
ये गरीब आदमी का खून पी रहे हैं, ये पैसा नहीं लूट रहे, ये गरीब आदमी का खून चूस रहे हैं, गरीब आदमी की मेहनत की कमाई।
कहना यही है कि गरीब आदमी का खून चूसा जा रहा है, लेकिन उस गरीब आदमी की मेहनत की कमाई की भरपाई आखिर कहां से होगी? मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। और DTP साहब से एक रिक्वेस्ट जरूर रहेगी कि किसी गरीब का जो आपकी खुद की वर्डिंग है, जो आपके खुद के डायलॉग्स हैं, कृपया करके किसी गरीब का नुकसान ना होने पाए। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।